तो कल वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का आम बजट पेश करने वाली हैं। बजट को लेकर केंद्रीय मंत्री RAMDAS ATHAWALE ने जनतंत्र टीवी से खास बातचीत की, आपको दिखाते हैं, सुनवाते हैं।
SANSAD बजट सत्र का पहला दिन था और आज भी लगातार हंगामा वहां होता रहा। हमारे साथ में बातचीत करने के लिए हैं केंद्रीय मंत्री RAMDAS ATHAWALE जी। सर, SANSAD का बजट सत्र का आगाज आज से हुआ और ऐसे में हम देखने के लिए मिला कि जो नीट मामला है उसको लेकर लगातार विपक्ष हंगामा वहां करता हुआ नजर आया।
मुझे लगता है कि विपक्ष को हंगामा करने का भी अधिकार है, लेकिन हर बार हंगामा करना ठीक नहीं है। मतलब विपक्ष ने कामकाज में भाग लेना चाहिए, वहाँ कुछ सवाल मतलब उठाना चाहिए और हर एक पार्टी के मेंबर को अपना अपना भूमिका, उसमें कोई भी पेपर लीक नहीं हुआ है, इसी तरह की जानकारी उन्होंने पार्लियामेंट को दे दी, लोकसभा को दे दी है। तो नीट के संबंध में जो भी सरकार के तरफ से स्ट्रिक्ट एक्शन लेने का निर्णय हो चुका था और धर्मेंद्र प्रधान जी लगातार उसमें ध्यान देकर थे और जो भी इसीलिए जिम्मेदार है उनके ऊपर कठोर कार्रवाई करने का भी काम चल रहा है। लेकिन पेपर लीक के बारे में जो पूरी जानकारी जायजा जांच करने के बाद मतलब धर्मेंद्र प्रधान जी ने बताया कि भाई कोई पेपर लीक नहीं हुआ है।
वहीं दूसरी तरफ सर राहुल गांधी की बात करें तो उन्होंने तो ये तक कह दिया कि पूरा भारत का जो शिक्षा सिस्टम है वही ठप, मतलब एक तरफ फ्रॉड है, इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल किया।
मुझे लगता है कि अगर राहुल गांधी जी बोल रहे हैं कि भाई पूरा शिक्षा डिपार्टमेंट फ्रॉड है, तो कांग्रेस पार्टी ने क्या ये इतने दिन फ्रॉड किया था क्या? कांग्रेस पार्टी के हाथों में जब सत्ता थी तब उन्होंने शिक्षा को ठीक नहीं किया क्या? तो मुझे लगता है कि इसी तरह का आरोप लगाना ठीक नहीं है, लेकिन जहाँ जहाँ कमियाँ हैं उसको दूर करने की जिम्मेदारी सरकार की है और हमारी सरकार शिक्षा नीति को बढ़ावा देने का काम कर रही है और शिक्षा नीति मजबूत हो, हर घर घर का बच्चा और हमारी बच्ची स्कूल में जाए, इसी तरह की भूमिका हमारी सरकार की है। और यह लिटरेसी जो है हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए, इसके लिए शिक्षा पर हमारी सरकार का पूरा ध्यान है। तो राहुल गांधी के आरोप में बिल्कुल तथ्य नहीं है। जहाँ जहाँ शिक्षा में कोई कमियां है उसको दूर करने का काम जरूर हमारी सरकार कर रही है।
तो देखिए, यहाँ आप केंद्रीय मंत्री RAMDAS ATHAWALE को सुन रहे थे। कैमरा पर्सन विवेक के साथ Jantantra tv दिल्ली।